दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है। जिस काम में कई दशक लग जाते थे वो अब सालों में या महिनों में ही हो जाता है। बनो अपने खुद के बॉस। क्योंकि ये लोगों को सिखाता है कि नौकर नहीं मालिक बने है। क्यों में रहते हैं। ये उन पर धोपा गया है तो भले ही आपका employer आपको पसंद करता हो आपको निकाल सकता है। कुछ तो गलत हो रहा है। अगर सोमवार की सुभा हार्ट अटैक के चांसे 35 प्रतिशत से बढ़ जाते हैं। हम दुनिया के सबसे जबर्दस देश में हैं। लेकिन फिर भी बहुत से लोग कंप्लेन करने में बुराई निकालने में लगे हो। हर कोई जो पुरानी चीजों को लेकर रोता रहता है बेवकूफ है। यहाँ जो है इतनी opportunity उसे देखो। इस्ट्रेल एज अब खतम हो चुकी है, वो मर चुकी है। इसलिए अब स्कूल जाना और नौकरी ढूनना यह पुराना आइडिया है। पगार के लिए काम करना पुरानी बात है। जवाब की खोज आज हम सब को यहाँ एक साथ लाई है। मेरा नाम है एरिक वोरी। पिछले 30 सालों से मैं एक entrepreneur हूँ। संघर्ष करना पड़ा पर सफलता मिली। एक सफल लेखक, speaker और business man होते हुए, मैंने अपने पूरे करियर में दोनिया भर में लाखों लोगों को entrepreneur बनने में मदद की है। और मेरा ऐसा मानना है कि जिस तरह से हम पैसे कमाते हैं उसका बहतर तरीका जरूर है। करियर बनाने के तरीके बदल चुके हैं, मगर बहुत से लोग अब भी पुराने तरीकों में फंसे हुए है। जो पिछली पीडी के लिए सही था, वो आज की पीडी के लिए नहीं है। इस फिल्म में हम तीन एहम सवालों का जवाब ढूंडेंगे। पहला, हमारे कामकाजी जीवन में असल में क्या हो रहा है। दूसरा, आज के हालातों में खुद का काम करना ज्यादा सही है या किसी और के लिए काम करना है। तीसरा, अगर कोई खुद का काम शुरू करना चाहे, तो कैसे कर सकता है बिना ज्यादा रिस्क के। इस काम में मदद करने के लिए मैंने आमंतरित किये हैं कुछ सर्वश्रेष्ट एक्सपर्ट्स और लीडर्स जो entrepreneurship के बारे में आपको सचाई बताएंगे मेरा इरादा है आपको ऐसी नई जानकारी देना जो आपको पुराने outdated model से हट कर सही चुनाब करने में मदद करेगी हमारी दुनिया देखते हैं 30 से 40 प्रतिशत काम नहीं कर रहे हैं मगर कर सकते हैं लेकिन हमारी सरकार कहती है कि अगर 6 महिने तक आपको नौकरी नहीं मिली तो आप बेरोजगार नहीं हैं आप labor force से निकाल दिये गए हैं मैंने हमेशा कहा है कि अगर unemployment तकनीकी उन्नती के कारण है तो ये आर्थिक विकास की पहली निशानी है मान लीजिए दस लोग एक island पर रहते हैं वो रोज समुदर में जाकर मचली पकड़ते हैं एक दिन एक नई technology आ जाती है कोई उन्हें एक जाल लाकर दे देता है अब एक इनसान बोट चलाता है और एक जाल बिचाता है दो मच्छवारे वो पूरा काम कर लेते हैं जो 10 करते थे ये उत्पादक्ता में 500 प्रतिशत की बढ़ोतरी है वो भी एक ही दिन में ज्यादा सीखने की भी जरूरत नहीं काटे की जगा जाल फेकना है बस अब इस आइलेंड पर बड़ी प्रॉबलम है असी प्रतिशत बेरोजगारी मगर आइलेंड के पास मच्छली कम नहीं हुई क्योंकि दो लोगों ने 10 के बराबर मच्छली पकड़ ली अब इतिहास देखें तो ऐसे बदलाव लाने में हजारों साल लग जाते थे उस समय हम फार्मिंग, ट्रांसपोर्ट, टीचर, डॉक्टर, लॉयर नहीं थे ये सब नए प्रोफेशन हमने बनाए, नई मैनुफेक्चरिंग जॉब्स बनाए, आज ये बदलाव एक दिन में आ जाते हैं, जब कोई तकनीकी उन्नती होती है और हमारे पास इससे निपटने की तैयारी नहीं है, नहीं बेरोजगार हुए लोगों को दोबारा ट्रेन करने की सब, एक बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है, मैं काम के सिलसले में पूरे देश में घूमता हूँ और पूरी दुनिया में भी और मैंने देखा है कि जिस तरह से हम काम करते हैं और जिस तरह से हमें उसके पैसे मिलते हैं, ये तेजी से बदल रहा है पूरे दुनिया में सब कुछ उपर नीचे हो रहा है, तेजी से बढ़ती टेकनोलोजी की वज़े से, ये बहुत से जॉब्स खतम कर रही है और जो जॉब्स बचे हुए हैं, उसके लिए काबिल लोग नहीं हमार पास बात ये है कि पबलिक कंपनीज में जॉब्स कम से कम करके, प्रॉफिट मार्जिन को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने की बहुत ज्यादा डिमांड है जॉब्स सेक्योरिटी एक वहम है, लेकिन हमें स्कूल में अभी भी यही सिखाया जाता है और प्रॉब्लम वही से शुरू होती है फाइनेंशल एजुकेशन स्कूल सिस्टम में मिसिंग है और लोगों को employee बनना और salary के लिए काम करना सिखाया जाता है ये middle class के उपर चार्ट है middle class लोगों में जो स्कूल जाते हैं उनकी income साल दर साल कम होती जा रहे हैं लेकिन parents फिर भी कहते हैं school जाओ job करो तो इन सारे middle class लोगों को जो चार्ट में नीचे होते जा रहे हैं इन्हें कहा जाता है working poor यानि काम करने वाले गरीब अब कहते हैं गरीबी कम हो रही है वो सकता है मगर काम करने वाले गरीब बढ़ रहे हैं इसका मतलब है लोग उतना नहीं कमा पा रहे हैं जितना जीने के लिए जरूरी है जो financial pressure या आर्थिक दबा लोग आज मैसूस कर रहे हैं वो पहले के समय से मेरे ख्याल में आज कहीं ज्यादा है अगर आप खुद के लिए काम नहीं कर रहे हैं तो आगे का रास्ता बड़ा खठिन होने वाला है आज अगर आपको अपना भविष्ण नियंतरण में रखना है तो 40-40 प्लैन नहीं चलेगा यानि कॉलेज पास करके जॉब लेकर 40 घंटे काम हर हफ़ते 40 सालों तक वो दिन जा चुके हैं किशी को समझाना चाहिए कि क्या चल रहा है और यह बहुत इंक्रिस्टिंग है लोग वापस स्कूल जा रहे है क्योंकि सब सोचते हैं मैं स्कूल जाऊँगा तो अच्छी जॉब मिलेगी लेकिन देखिए स्टूडेंट लोन के साथ क्या चल रहा है वो हद से ज़्यादा बढ़ चुके हैं ट्रिलियन डॉलर्स से ज़्यादा और स्टूडेंट लोन क्रेडिट कार्ड के उधार से भी खतरनाक है जब लोगों ने क्रेडिट कार्ड यूज करना बंद कर दिया गवर्मेंट ने उन्हें स्टूडेंट लोन में डुबा दिया Student Loan के साथ problem है कि ये कभी माफ नहीं किया जाता है Credit Card में आप दिवाला घुशित कर दीजियो और पूरा उधार माफ मगर Student Loan में आप दिवाला नहीं घुशित कर सकते ये पटाना ही होगा ये सबसे खराब उधार है और ये चार्ट देखिए College Graduates की कमाई के साथ क्या हो रहा है ये कम हो रही है तो आप College जाते हैं उधार लेते हैं लेकिन कमाई कम होती जा रही है अब ये कोई समझदारी का काम तो नहीं है एक average सारी जिंदगी काम करने वाला American जिंदगी खत्म होने तक यानी 65 साल तक सिर्फ 27 लाग के 60 सी बना पाता है मतलब सिर्फ उतना कि बस काम चल सके मुझे खराब लगता है उस इंसान के बारे में जिसे काम पे जाने का बिलकुल मन नहीं करता जिसे सोमवार सुभा से चिड है अलाम क्लॉक से नफरत है जिसे बुधवार आते ही थोड़ी सी खुशी होती है कि आधा हफता निकल गया और शुक्रवार को चैन की सांस लेता है और वो बस हफते के उन दो दिनों के इंतजार में रहता है जब वो खुद के लिए जीता है अंचाहे लोगों से दूर और उन्हें ओफिस की पॉलिटिक से दूर जब दिखावे की जिंदगी नहीं जीनी पड़ती वो इंसान जो पचास हफते काम करता है साल में सिर्फ इसलिए ताकि दो हफतों की घूमने फिरने की छुटी मिल सके और आजकल तो वो घूमने फिरने भी नहीं जाते उन्हें छुटी तो मिलती है पर वो घर पर ही रहते क्योंकि वो इतना काम करके ठक जाते बिल्स चुकाने ट्राफिक में फसे रहना अलाम क्लॉक पे जीना जब तक काम नहीं होता उन्हें नीन नहीं आती मुझे खराब लगता है क्योंकि इस से अच्छा तरीका है जीने का बस उन्हें मालूम नहीं मुझे बड़ा इंट्रेस्टिंग लगता है हर कोई आफिस में अलग-अलग पदों पर है कोई बॉस, कोई जूनियर मगर ये सब सेम है एक पेपर पर चिपकाए फोटोस की तरह है बस, आज हैं, कल नहीं तो कोई खास फरक नहीं इनकी जिन्दगी में वो बस एक लाश की तरह काम किये जा रहे हैं ना खुशी ना काम करने का मज़ा ज्यादे से ज्यादे बस अपनी क्यूबिकल को थोड़ा सजा लेते हैं उससे थोड़ी तसली मिल जाती है उने कि लोग कुछ तो तारीफ करें उन्हें खाते रहती है जब मंदी आई थी तो लोग क्या मांग रहे थे नौकरी ये ऑफिस में बैठने के जगा नहीं वो काम मांग रहे थे काम ढून रहे थे वो नौकरी बस एक नापने का तरीका है काम के पीछे हम भाग रहे हैं वक्त है आईने में देख कर बोलने का ये देश की नहीं मेरी एकॉनमी का सवाल है मेरी छोटी सी दुनिया है जहां मैं रहता हूँ मुझे इसे सुधारना होगा मैं देश की एकॉनमी सुधारने तक का वेट नहीं कर सकता क्योंकि वो बहुत बड़ी है मैं हूँ वॉल्फ स्ट्रीट में ब्रह्मांड का आर्थिक केंद्र दुनिया के आर्थिक राजधानी ये वो जगा है जहां दुनिया के ज्यादातर लोग पैसे लगाते हैं बैंक में इंट्रेस्ट रेट कुछ खास मिलता नहीं है और एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये ऐसे ही रहने वाला है अगले 10, 20, 30 सालों के लिए तो लोगों को लगता है कि उनके पास कोई चॉइस नहीं है शेर बाजार के अलावा अपना पैसन निवेश करने के लिए यानि अपना भविश्य स्टॉक मार्केट वालों के हवाले कर देना और फिर आस पे जीना कि मार्केट उपर जाए उनके स्टॉक्स की कीमत बढ़ जाए ये एक तरीका है निवेश का मगर मुझे लगता है कि अगर आप अपना भविश्य खुद बनाए यानि अपनी मेहनत से खुद कमाने की कोशिश करें तो अपने आप पर निवेश करने में ज्यादा समझदारी है अपना भविश्य खुद कंट्रोल करें बजाए इसके कि अपनी मेहनत से जमा किया हुआ पैसा इनके हाथ में दे देना अमेरिका में एक फैमिली के एवरिज कमाई होती है सालाना 50,000 डॉलर या 33,000,000 रुपए इन्हें मिडल क्लास कहा जाता है टॉप 25% में पहुँचने के लिए कम से कम 90,000 डॉलर या 60,000,000 रुपए होने चाहिए टॉप 10% में पहुँचने के लिए 1,40,000 डॉलर या 93,000,000 रुपए सवाल ये है उपर उठने का सबसे अच्छा तरीका क्या है टॉप 10%, टॉप 5%, टॉप 1% या उससे भी आगे बढ़ने का और मेरे हिसाब से और बहुत सारे एक्सपर्ट्स के हिसाब से जवाब है खुद का व्याफसाए बनो अपने खुद के बॉस आपको खुद का बिजनस करना ही होगा मैं किसी को नोकरी करने की सला सर्फ तभी देता हूं जब वो चोट खायवे हो जब कोई अंदर से हार चुका हो मैं सर्फ तभी उन्हें ये सलाह देता हूं और ये बहुत दुख की बात है जब आप किसी को आत्म विश्वास नहीं दिला सकते कि सब ठीक हो जाएगा किसी को नौकरी करने की सलाह देना यकीन मानिए इसमें कोई भलाई वाली बात नहीं है आज का लाइफ स्टाइल एक बहुत बड़ा स्टेटिस सिंबल बन गया है अगर लोग खुद का बिजनस कर रहे हूँ भले ही घर से काम कर रहे हूँ वाव मैं अपने दोस्तों को बोलता हूँ काश मैं ऐसा कर सकता अंत्रप्रनौर होने का मतलब है आप में दम है रिस्क लेने का कोई रोक नहीं सकता आपको आप देख सकते हैं कि आप आज कहा है और कहा होना चाहते हैं ना कि जो मिल गया उसी में जीवन निकाल दिया देखे बड़े अंत्रप्रनौर्स को उनके सपने बड़े हैं वो आज वो सब करने को तयार है जो दूसरे नहीं करेंगे ताकि कल वो ऐसी जी सकें जैसे दूसरे नहीं जी सकेंगे बिजनस की दुनिया में कोई लिमिट नहीं होती जितना चाहो बनाओ आप पर निर्भर करता है कि आप कितना काम करना चाहते हैं और कैसी टीम तयार करते हैं दुनिया में सबसे अच्छा बिजनस है आपका अपना खुद का बिजनस अगर आप खुद का काम करना चाहे तो कुछ आम विकल्प है मगर जितना आपको लगता है उससे ज्यादा रिस्क है उसमें किसे भी रीटेल बिजनस में दुकान खड़ी करना बहुत महगा है सिंपल आइस क्रीम की दुकान लगाना जहां अलग-अलग फ्लेवर्स की आइस क्रीम मशीन से निकल कर आ रही हो 20, 30, 40 लाग से कम की लागत नहीं है मुझे एक डोनट स्टोर खोलने का मन है मगर उसके लिए कम से कम 50 लाग रुपे चाहिए इतने एक्स्ट्रा पैसे किसके पास है ज्यादतर लोग दो तीन बार रिस्क लेते हैं और सब गवाँ भी देते हैं बड़े लोग भी जैसे रिचर्ड ब्रैंसन मैं उनका बड़ा फैन हूँ लेकिन उनकी भी आधी कमपनिया पैसे नहीं बनाती आप लाखों बनाएं प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी करोडों बनाएं और प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी अब आप और हम तो जानते ही हैं जितने ज्यादा पैसे हम बनाएंगे जिम्मेदारी उतनी ज्यादा बढ़ती जाएगी ज्यादातर लोग कहते हैं कि वो खुद का काम करना चाहते हैं सत्तर प्रतिशत लोग ऐसा कहते हैं एक रीसेंट सर्वे के मुताबिक मगर उन्हें पता नहीं कि करना क्या है तो क्या करें? एक तरीका है किसी का बिजनेस खरीद लो मगर सोचना ही ये पड़ेगा कि वो बेच क्यों रहा है या तो बड़ा हाट बिजनेस होगा या जितना सोचा था उतने पैसे नहीं बना रहा होगा दूसरा तरीका है फ्रैंचाइज ले लीजे रिस्क कम, प्रोवन बिजनेस लेकिन ये महंगा होता है तीसरा तरीका है खुद का कुछ नया शुरू करें और यहीं पे लोग डर जाते हैं हिम्मत नहीं कर पाते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं हैं प्रोडक्ट आइडिया नहीं हैं काबिलियत नहीं हैं और मैं अपनी फैमिली को रिस्क में डाल कर नहीं कर सकता तो चौथा विकल्प है इन्वेस्टर बनिये काफी लोग करते हैं इस शहर में लेकिन उसके लिए भी बहुत सोथ समझ करकर ना होगा है राइट वेंचर कापिलिस्ट जो एक्सपर्ट होते हैं नए बिजनेस धून कर उनमें इन्वेस्ट करने में वो भी 11 में से सिर्फ एक में ही पैसे बना पाते हैं बाकी 10 कुछ खास रिटर्न नहीं देते ज्याद अतर फेल हो जाते हैं एंजल इन्वेस्टर्स 15 में से एक में कमाते हैं बिजनेस एक टीम केम है मेरे पास अकाउंटेंट्स होने चाहिए इंजिनेर्स होने चाहिए सिस्टम डिजाइनर्स होने चाहिए सेल्स, मार्केटिंग, अकाउंटिंग, अड्मिशन्स टीम लीगल टीम होनी चाहिए एक एवरेज इंसान मैं और मुझमें भी इतने काबिलियत नहीं कि मैं इन सब को एक साथ ला सकूं कुल मिला के चारों ट्रिडिशनल बिजनेस आप्शन्स में पैसे चाहिए, बहुत सारे काबिलियत चाहिए और टाइम चाहिए ये सब मिलकर हो जाते हैं बहुत ज्यादा रिस्क, ज्यादा तर लोगों के लिए मैंने किसे से बिजनेस खरीदा और बहुत काम करना पड़ा उस पर तो मुझे लगा मैंने आखिर क्या खरीदा सिर्फ आपका इमेल आईडी और बहुत ज्यादा पैसे दिये उसके लिए जो लोग खुद का बिजनेस शुरू करते हैं वो बहुत ज्यादा पैसा, टाइम और एफर्ट लगाते हैं सिर्फ शुरू करने के लिए और जितना ज्यादा पैसा आपने लगाया उतना ज्यादा काम भी करना पड़ता है आप जानते हैं रिस्टूरॉंस का सिक्सेस रेट क्या है? कितना है? करीब 90% फेल हो जाते हैं 90%? कितने टाइम में? सब सीखने के लिए मान लो अगर ऐसा तरीका हो कि आपको सब कुछ तयार मिले बना बनाया और मालिक भी आप खुदी हो दोनों मिले तो कैसा होगा? बोलने का मतलब आपको जीरो से नहीं बनाना पड़ा आपको बड़ा लीडर भी होने की जरुरत नहीं नया प्रोड़क्ट भी नहीं बनाना पड़ा अल्रेडी काम्याब प्रोड़क्ट मिला सिस्टम भी तयार ट्रेनिंग भी सेट सब कुछ मिला सिवाए एम्प्लॉयर या मालिक के बस यहीं नहीं मिला आपको लगता है कि ऐसे माहौल में ज्यादा से ज्यादा लोग खुद के लिए काम करना चाहेंगे? पैसे कमाने के और बहतर तरीकों की हमारी खोज में हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि अंत्रप्रणॉर बनना एक एमपलॉई बनने से ज्यादा सेफ है और खुद का बिजनेस करने के सारे आप्शन्स में एक रास्ता बार-बार सामने आया सभी एक्सपर्ट्स के हिसाब से और आपको जानकर आश्चरह होगा क्योंकि ये नॉन ट्रेडिशनल बिजनेस है और ये मॉडल है लोगों को खुद का बिजनेस स्टार्ट करके अंतरप्रणॉर बनने के लिए एक नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस के जरीए कुछ लोग इसे डिरेक्ट सेलिंग कहते है क्योंकि सामान सीधा मैनिफाक्चरर से कस्टमर तक जाता है बिचौलियों को हटा कर कुछ लोग इसे मल्टी लेवल मार्केटिंग या MLM कहते क्योंकि इसमें कई लेवल्स पर कमिशन दी जाती है पर सबसे ज्यादा इसे नेटवर्क मार्केटिंग के नाम से बुलाया जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे इंडिपेंडेंट डिस्ट्रिब्यूटर्स यानि इंडिपेंडेंट अंत्रप्रनॉर्स की मदद से एक प्रोडक्ट या सर्विस को ज्यादा कुशलता से बेचा जाता है मैं और मेरे दोस्त करना चाहिए इतना अच्छा है मेरे आपसे डिरेट सेलिंग बिजनस करने का बहुत अच्छा तरीका है इसमें घुसना बहुत आसान है आप खुद का काम कर रहे हैं एक अंत्रप्रनॉर्ण बन कर जब हमें अरबपती बिजनस्मेंट दिखते हैं नेटवर्क मार्केटिंग कमपनीज शुरू करते हुए जब हम महान लेखक और उद्योगपतियों को नेटवर्क मार्केटिंग की तारीफ करते हुए सुनते हैं तो ये क्लियर हो जाता है कि ये एक जबरदस्त इंदस्ट्री है ये network marketing companies कई करोडों, कई अर्बों की कमपनिया बन गई हैं Stock market lead करती हैं, ये major companies बन गई हैं आप school जाते हैं, नौकरी पाने के लिए लेकिन अगर आप रईस बनना चाहते हैं, entrepreneur बनिये और network marketing आपको सही महाल देता है इसके लिए एक traditional company अपने revenue का 50% marketing पे खर्चा करती है network marketing companies का तरीका अलग है इतना सारा खर्चा marketing पे करने के बजाए वो independent distributors use करती हैं, अपनी marketing करने के लिए अब वो ऐसा क्यों करती हैं? पहला, क्योंकि word of mouth advertising, traditional media advertising से कहीं ज्यादा असरदार है दूसरा, कुछ products को समझानी की ज़रूरत पड़ती है और एक independent salesman ये ज्यादा अच्छे से कर सकता है बजा एक ad के तीसरा, ये बहुत किफाईती है क्योंकि company को marketing के पैसे तभी देने होते हैं जब बिक्री होती है उसके पहले नहीं सोची अगर Amazon आपको independent distributor बनने देता और कमाई का 40 प्रतिशत आपके distributor group को देता आपको केवल product recommend करने है customer Amazon से खरीदेगा सब कुछ Amazon ही handle करेगा और आपको सिर्फ customer लाने के पैसे मिल जाएंगे अब सोची अगर आपको पैसे मिले हर बार जब वो customer सामान खरीता है अपनी पूरी जिंदगी में वेल Amazon यह option नहीं देता मगर network marketing companies देती है हमारी society में 85 प्रतिशत खरीदारी word of mouth की वज़े से होती है या नाम की वज़े से हम एक दूसरे को चीजें सारा समय recommend करते है आपका dentist कौन है, doctor कौन है, lawyer कौन है, कौन सा detergent आप use करते हैं हम एक दूसरे से हर उस चीज के बारे में बात करते हैं जिसे हम बहुत पसंद करते हैं जब आप किसी बड़ी दुकान पर जाते हैं तो clerk आपकी तरफ ध्यान भी नहीं देता product detail देना तो दूर की बात है तो जब किसी दोस्त या पडोसी या रिष्टेदार या एक अजनभी से ही जिसको भी उस product को use करने का experience हो जब product information आती है तो वो बहुत माइने रखता है किसी भी तरह की marketing से network marketing कंजूमर को ज़्यादा अच्छे से सिखा समझा सकती है ये advertising से ज़्यादा असरदार है क्योंकि advertising में बस थोड़ी सी जानकारी को बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं तो इसमें सब नहीं पता चलता इसलिए network marketing advertising से आगे है अगर आप एक sales company है और आपको एक मिलियन डॉलर के product बेचने है आपको 100 superstar salesman ढूनने होंगे और हर एक को 10,000 डॉलर की sale करनी होगी लेकि network marketing distribution system इन numbers को बदल देता है इसमें एक product को पसंद करने वाले 10,000 खुश customers होते है अब हमें इससे फर्क नहीं पढ़ता कि individually कोई कितना भी बेचे अगर सिर्फ 100-200 डॉलर भी महिने का बेचा तो महिने की 102 मिलियन डॉलर की sale हो जाती है network marketing समझाने का इससे आसान तरीका नहीं हो सकता यह company का marketing department है यहाँ दुकान बनाने में पैसे waste नहीं होते यहाँ माल पड़े-पड़े waste नहीं होता यहाँ बिना customers वाले employees नहीं होते यहाँ लोग सीधा customer से जुड़ जाते हैं यह company बहुत कम कीमत पर लोगों को independent distributor बनने का मौका देती है बिना किसी समय या sales target के यह आपका खुद का business है तो कम या ज्यादा जितना आप चाहें उतना sales कर सकते हैं इसका मतलब distributor को खुद का business होने के सारे फायदे मिलते हैं बिना risk के Network marketing का फायदा है कि इसमें घुसना आसान है, risk कम है और शुरू करने का खर्चा भी कम बाकी हर काम में risk बहुत ज्यादा है कम से कम investment में ये शुरू हो जाता है बना-बना एस system मिल जाता है products and services जो अल्रेडी काम कर रहे हैं Network marketing एक ऐसा business है जो मौका देता है आम जनता को इसमें जुडने का ये मौका देता है एक आम इंसान को जिसके पास खुद का काम शुरू करने के साधन ना हो तो ये सब समझना तो सीधी सी बात हुई लेकिन network marketing का एक और फायदा है और यही फायदा इसे entrepreneurs के लिए इतना interesting बनाता है Network marketing मौका देता है एक distributor को अपना खुद का distributors का network बनाने का और फिर उन्हें पैसे मिलते हैं पूरे group द्वारा की गई sales के Direct selling का basic समझना बहुत simple है ये एक product या service की बिक्री है एक customer को one-on-one face-to-face तरीके से बिल्कुल जैसे अभी हम बैट कर बात कर रहे हैं लेकिन इसमें एक जरूरी बात भी है इस sales के साथ आती है एक opportunity मौका खुद अपना काम शुरू कर पाने का आप society के किसी भी वर्क से हो कोई भी भाशा बोलते हो देखे कितने सारी simple लोग इतनी successful बन रहे हैं इसकी वज़ा से ये दुनिया के लिए कितना जबरदस्ट gift है बजाए इसके कि किसी company में promotion होते होते उपर जाएं और prove कर पाएं कि आप sales manager के काबिल हैं network marketing में सब को sales manager माना जाता है हर कोई अपनी sales team बना सकता है पहले दिन से इस वज़ाए से network marketing companies में growth geometric progression में होती है यानि एक का 2 और 2 का 4 तो आप sales team बहुत जल्दी बढ़ती है क्योंकि हर कोई अपनी team बना रहा है जोने अजीब लगता है कि मैं sales team बना रहा हूँ आप एक नौकरी में और क्या गरते हैं आपकी company कैसे काम करती है direct selling association के हिसाब से अगर दुनिया की सारी network marketing companies को जोड़ दिया जाए तो वो 178 billion डॉलर या 12,460 हरब रुपए की सालाना retail sale करते है आई ये समझते हैं कि ये कितना बड़ा होता है National Football League साल के 9 billion डॉलर या 630 अरब रुपए बनाती है Music industry साल के 16 billion डॉलर या 1120 अरब रुपए और movie industry साल के 80 billion डॉलर या 5600 अरब रुपए average निकाला जाये तो network marketing companies 178 billion का करीब 40 प्रतिशत commission distributors को देती है यानि साल के 71 billion डॉलर यानि महिने के 6 billion डॉलर यानि 200 million डॉलर या 1400 करोड हर दिन की commission मतलब ये काम कर रहा है और लोग बहुत पैसे बना रहे है network marketing में जिस तरीके से network marketing industry पिछले 10, 15, 20 सालों में उभर कर आई है और ज्यादा लोग अब इसमें शामिल हो रहे है market में ज्यादा फैल रही है और इसलिए market में लोग अब समझने लगे हैं कि हम कौन और क्या है आजकल बाकी companies direct selling companies की तरफ देखकर सोच रही है कि ये कुछ तो है लोग पैसे बना रहे हैं company मुनाफ़ा बना रही है लोगों में काम करने का जोश है product market में पहुँच रहा है शायद हमें भी ये करना चाहिए कुछ लोगों को लगता है केवल उपर के लोग पैसा बनाते हैं आईए ये भी देख लेते हैं network marketing की दुनिया में करीब 500 लोग पूरी दुनिया में ऐसे हैं जो एक मिलियन डॉलर या साथ करोड रुपे से ज्यादा साल आना कमाते हैं अगर इसे दो मिलियन डॉलर कर दिया जाये तो होता है एक बिलियन डॉलर साल का यानि साल के 71 बिलियन में से एक बिलियन गया बचा 70 बिलियन तो बाकी का पैसा कहां जाता है ये जाता है बाकी सारे part-time लोगों को जो कुछ 100 डॉलर से लेकर महीने के 1000 डॉलर तक बनाते हैं ये जाता है उन लोगों को जो इसे full time करीर बनाते हैं और इससे भी ज्यादा कमाते हैं हर दिन लोग नेटवर्क मार्केटिंग से कमाए हुए पैसों से अपने लोन चुका रहे हैं मज़े कर रहे हैं और अपनी जिंदगी बहतर बना रहे हैं मैं जिस भी नेटवर्क मार्केटिंग वाले को जानता हूँ जब वो अपने बच्चों के साथ समय निकाल कर घूमना जाना चाते हैं, उन्हें स्कूल छोड़ कर आते हैं, जब वो घर जाते हैं, तब काम वापस शूरू हो जाता है सबसे बड़ी चीज चो मैंने देखी है वो ये कि लोग ज्यादा खुश हो गए हैं जिन्दगी में MLM ने सबसे ज्यादा देशों में सबसे ज्यादा लोगों को करोड़ पती बनाया है और मैंने उनसे बात की है 67 कंट्रीज में किसी भी दूसरे बिजनेस के मुगाब अगर आपके पास चॉइस है दस साल जौब करने की या दस साल नेटवर्क मार्केटिंग बिसनस करने की तो नेटवर्क मार्केटिंग में काम करने का रेजल्ट बहतर होगा बहुत सारी लोग इसको अपना फुल टाइम कारिया बना रहे हैं और बहुत बहुत अच्छा कर रहे हैं लाइफ में नेटवुक मार्केटिंग बहुत अच्छा रहा है जिसको भी मैं जानता हूं उसके लिए क्योंकि उन्होंने इस पे सीरिसली काम किया और बहुत सफलता हासल की एक के बाद एक बहुत सारी सक्से स्टूरी सुनी है और उनके खरीदे सामान भी देखे हैं जो इस बिजनस से उन्होंने लिए हैं कितने लोग इस बिजनेस में हैं? करीब 16 मिलियन अमेरिकन और 96 मिलियन यानी 9 करोड़ 60 लाख लोग पूरी दुनिया में नेट्वक मार्केटिंग करते हैं। एक रीसन सर्वे के मताबिक उसमें से 82 प्रतिशत लोग इस बिजनेस से खुश या बहुत खुश हैं। तो नेट्वक मार्केटिंग उन्हें जम गया है। सारे लोग हैं जो इसे नापसंद करते हैं। उन्हें इसकी समझ नहीं और उनको लगता है कि ये गेट रिच क्विक स्कीम है। ये पिरमिड है। हर कॉर्परेट कंपनी एक पिरमिड होती है। सबसे नीचे हजारों MBA काम करते हैं। आप Ford ये Coca-Cola के साथ काम करते हैं अगर ये सारे MBAs अगर टॉप पर पहुँचना चाते हैं तो ये एक पिरमिड है। सिर्फ एक आदमी वहाँ पहुचेगा हर दस साल में एक। जबकि Network Marketing को देखिए, वो ऐसा है। आप यहाँ हैं और आपके पीछे और CEO's आते जाते हैं। तो ये एक उल्टा पिरमिड है। नेटवर्क मार्केटिंग का कौनसेप बड़ा सिंपल है। अगर आप प्रॉड़क बेचेंगे तो आपको पैसे मिलेंगे। काम के अनुसार पैसा। कोई भी कभी भी पैसा कमा सकता है। इंवस्टमेंट से कोई लेना देना नहीं है। यानि हार्चा ज्यादा तो कमाई ज्यादा ऐसा नहीं है। जट्ना काम उत्ना पैसा. इससे फर्क नहीं पड़ता कि Company और Compensation Plan का क्या शेप है। पिरमेड हो, रेक्टैंगल हो, स्क्वैर हो या कुछ भी हो, अगर पैसे सिर्फ लोगों को जोडने से बन रहे हैं तो कुछ गलत है, लेकिन अगर कमपनी से जोड़े लोग पैसे कमा रहे हैं, सेल्स होने के कारण, भले ही वो सेल लोगों को जोडने की वज़े से हुई हो, त कि Network Marketing वाले लोगों के पास products का भंडार होता था जो वो नहीं बेच पाते थे और नुक्सान उन्हें सहना पड़ता था उनके घर में, किचिन में सामान पड़े रहता था जो वो या तो नहीं बेच पाते थे या नहीं बेचना चाहते थे और वो प्रोडक्ट उनके पास ही पड़ा रह जाता था और वो नाराज हो जाते थे पहले ऐसा होता था कि आप 25,000 का सामान एक साथ ले लें तो डिसकाउंट मिलता था या कमिशन जादा मिलती थी आजकल सब कंप्यूटर पे हो जाता है वेरहाउस से सामान जाता है आपको घर पर जमा करने की ज़रूरत नहीं अब पेपरलेस काम हो गया है सब आनलाइन होता है बैक आफिस सब हैंडल करता है आपका काम काफी कम हो गया है टेकनोलोजी ने सब कुछ बदल दिया है तीसरा प्रॉबलम है लोग बोलते हैं 99 प्रतिशत लोग नेटवर्क मार्केटिंग में पैसा नहीं बनाते अब इसके बारे में हमने अल्रेडी बात की 200 मिलियन डॉलर या 1400 करोड रुपे हर दिन नेटवर्क मार्केटिंग डिस्ट्रिब्यूटर्स को मिलते हैं सारी दुनिया में मिलाकर जो लोग कहते हैं कि ये नहीं चलता उन्हें पता नहीं कि इसे कैसे चलाना है तो वो सिर्फ अपनी राय देते हैं ऐसे लोगों की राय को एक्सपर्ट्स के ग्यान से कन्फ्यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि राय फ्री में मिल जाती है वो गलत राह नहीं दिखाना चाहते मगर अंजाने में गलत को सच मान लेते हैं मगर नेटवर्क मार्केटिंग का सच ये है ज्यादा तर लोग जो नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़ते हैं सिर्फ कस्टमर बनते हैं और वो जुड़ते हैं ताकि कम कीमत पर सामान खरीद सकें जैसे एक सूपर मार्केट देखी अगर एक इनसान यहां की मेंबर्शिप लेता है ताकि सामान खरीदने पर उसे डिसकाउंट मिले तो इसमें कुछ गलत नहीं क्योंकि उसे सामान मिला कम दाम पर और वो खुश है लेकिन जब नेटवर्क मार्केटिंग की बात होती है तो लोग कहते हैं कि उन्हें देखो वो तो सिर्फ प्रॉडक्ट यूज कर रहे हैं पैसे तो नहीं कमा रहे है तो वो बेवकूफ है बिल्कुल नहीं वो एक खुश कस्टमर है और ऐसे लोग नेटवर्क मार्केटिंग में ज्यादा है अब इसमें से कुछ लोग इसे बिजनेस की तरह चलाना चाहते हैं वो पैसे बनाने लगते हैं लाग डेड़ लाग महीने के कमाने लगते हैं ज्यादा लोग ऐसे ही हैं और इसमें से भी कुछ इस पे पूरी मेहनत के साथ काम करते हैं बड़ा नेटवर्क बनाते हैं जिसमें जबरदस्त काम होता रहें और ये लोग बहुत पैसे बनाते हैं जिसकी कोई लिमिट नहीं एक एकॉनमिस्ट या अर्थ शास्त्र का एक्सपर्ट होने के नाते जब मैं बाकी इंडस्ट्री इस की तरह इस इंडस्ट्री को भी देखता हूँ तो एक परसेंट इसमें बहुत काम्याब होते हैं दस परसेंट थोड़े बहुत पैसे बनाते हैं लेकिन रिस्क और मेहनद भी कम है ठीक है और नब्य प्रतिशत लोग सिर्फ कस्टमर्स होते हैं एक चीज जो सही है जब बात होती है कि लोग नेटवर्क मार्किटिंग के बारे में क्या सोचते हैं लोगों को और इंडिपिंडन डिस्ट्रिब्यूटर्स की इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कभी-कभी वो प्रॉडक्ट या कमाई को लेकर अवास्तविक वादेक कर जाते हैं ज्यादातर लोग जो शुरू करते हैं वो पैसे कमाना चाहते हैं कामयाब होना चाहते हैं मगर उनके पास स्किल नहीं है उन्हें पता नहीं ये कैसे करना है और जब नए बिजनस को करना ना आता हो तो लोग डर जाते हैं निराश हो जाते हैं तो उन्हें लगता है कि हर किसी से जिससे वो भात करें उसे sign up करना ही है और अगर सामने वाला कहता है कि मेरे पास time नहीं है तो वो बौखला जाते हैं नहीं क्या हुआ हमें साथ में करना है तुन्हें ना कैसे बोला फिर वो जबरदस्ती convince करने के लिए बड़ी बड़ी बात करने लगते हैं product के बारे में जो शायद सही भी ना हो ओ तुम्हें इतने पैसे कमा सकते हो तुम्हें कुछ नहीं करना है सब नीशे अपने आप होगा तो आप बिल्कुल गलत तरीके से इस business को समझाते हैं और लोगों के पीछे पढ़ जाते हैं क्योंकि आपको लगता है क काम्याब होने के लिए सबको sign up करना ही होगा जबकि ऐसा नहीं है एक बहुत ज़रूरी बार जो मैं हमेशा कहता हूं सारी direct selling companies और distributors से आपको अवास्तविक वादे करने की ज़रूरत नहीं network marketing की सचाई है इसमें बहुत महनत है hard work है अपने आपको बदलना होगा दूसरे business की तरह ये भी एक business है इसमें कुछ वक्त लगेगा मगर ये ज्यादा अच्छा है पाट साल पहले के मुकाबले जो लोग ये business आज शुरू कर रहे हैं उनके लिए ये और भी आसान है आज इ बदलेगा तो सोच भी अपने आप बदल जाएगी इंडस्ट्री अब बहुत बड़ी हो चुकी है ये बिलकुल बदल चुकी है आज की PD सोशल मीडिया से जुड़ी हुई है उन्हें network समझता है उन्हें समझता है कैसे लोग technology से आपस में जुड़े हैं और उन्हें समझता है कैसे पैसा इन network में बनता है तो जब वो network marketing देखते हैं उनका नजरिया उनके parents से अलग होता है हमने जो देखा है network marketing में पहले जो गलतियां इस industry में हुई है वो पहचानी जा चुकी है और सुधारी जा चुकी है पहले की गनिट जो काम नहीं करती थी वो अब ठीक की जा जब computer program बनते हैं तो उसको चलाया जाता है और फिर गलतियां साफ की जाती है MLM में भी ऐसे ही गलतियां साफ की जा चुकी है आज internet का जमाना है आज की जमाने में business mobile phone पर ही हो जाता है तो बताओ और क्या चाहिए Companies और समझदार हो गई है वो हर तरीके से सुरक्षद बन रही है नियमों का पालं कर रही है प्रॉडक्ट पर ज्यादा research कर रही है अगर आप जुड़ते हैं और अपनी मर्जी से products खरीद कर रखते हैं बेचने के लिए और अगर आपको business बंद करना है तो company आपसे वो products वापस खरीद लेगी और कोई business इस तर एकी सुरक्षद नहीं देता और company अपनी मर्जी से ये करती है कोई बाहरी दबाव की वज़े से नहीं अगर आप network marketing business शुरू करना चाहते हैं अपनी family के लिए और पैसे कमाने के लिए तो इन चार चीजों का ध्यान जरूर रखें पहला क्या यहां product या service है अगर है तो पांच चीजे देखें पहला क्या आपको वो पसंद है क्या आप दूसरों को इसके बारे में बताना चाहेंगे दूसरा क्या इसकी market में जरूरत है अगर जरूरत बनानी पड़े तो ये मुश्किल होगा तीसरा क्या product इस जरूरत को पूरा करता है कंजूमर्स को इसका फाइदा होगा चौथा क्या इसका भाव बराबर है मार्केट में बाकी products के मुकाबले और पाँचवा क्या इसमें मुनाफ़ा होगा कंपनी और डिस्रिब्यूटर के लिए माजिन है या नहीं ताकि लंबे समय तक मुनाफ़ा हो अगर इन सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएं तो अगली चीज देखनी होगी कंपनी क्या ये सही चल रही है क्या management पे आपको भरोसा है क्या उनके पास काबिलियत है इसे आगे लेकर जाने की product कितना भी अच्छा हो अगर management सही नहीं तो कड़बढ है अगर अच्छा management है तो वक्त के साथ बदलाव ला सकता है मुसीबत के वक्त आपको बचा सकता है सही management वाली company चुने जो आपको लंबे समय तक कामा सके तीसरी चीज देखनी होगी compensation plan और उसमें तीन जरूरी चीज है पहली एक बिल्कुल नया sign up क्या जल्दी ही पैसे बना पाएगा उसकी कोई भी वजाओ मगर क्या आप सोच सकते हैं ये पहला चेक भले ही छोटे amount का हो उस नय sign up का कितना मनोबल बढ़ाएगा आपकी पूरी टीम सफलता की और बढ़ेगी दूसरा एक IR की ठीक ठाक part time income शुरू होने में ज्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए और जैसे जैसे network और sales बढ़े और फायदे मिलने चाहिए तीसरा जो लोग इसे एकदम seriously करना चाहते हैं जो network marketing में पूरा दम लगा देना चाहते हैं उनकी अच्छी खासी full time income की संभाबना होनी चाहिए अगर वो hard work करें और सीखने को तयार हो अगर आप product, company और compensation plan से खुश हैं तो आखरी चीज आपको देखनी होगी support जो आपको दिया जाएगा क्या company के पास website है? क्या आप business online चेक कर सकते हैं? क्या अच्छी training औप लब्द है? क्या events होते हैं आपको business बढ़ाने में मदद करने के लिए? कैसा support system है? ये बहुत ज़रूरी है कौन से company चुनना है? ये आपके उपर है लेकिन इन चारों को परखना product, company, compensation plan और support system ज़रूरी है क्या company promise कर रही है कि आप रातों रात अमीर बन जाएंगे बिना मेहनत के पैसे कमा लेंगे? तो कुछ कड़बड़ है क्या company के पास product है? जो आपको सही लगता है जो बेचा जा सकता है या जो आपको plan दिखा रहा है वो कह रहा है कि product को छोड़ो वो माइने नहीं रखता तुम्हें तो बस दूसरे लोग जोड़ने है ये खतरनाक है ऐसा दिखे तो सोचें दोबारा सोचें customers, products और business को समझें थोड़ी success हासल करें और देखें कि opportunity आपको कहां ले जा रही है पता लगाईए वो मेरी training, मेरी education, मेरी development के बारे में कितना सोचते क्या मुझे आज सीखने को मिलेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है प्रोड़क के बारे में सब कुछ सीखिए जिस पे आप विश्वास करते है इंडस्ट्री के बारे में सब सीखिए और business चलाईए जो भी आपकी company कर रही है उस पे आपका पूरा विश्वास होना चाहिए मैं पहले अंदर घुसने के बाद पर्खूंगा product को, company को, लोगों को और फिर करूंगा और सब सही लगा तो पूरा दम लगा दूंगा इसमें ये है Lincoln Memorial यही वो जगह है जहां Martin Luther King Jr. ने famous I have a dream speech दी थी और उस speech में उन्होंने अपने सपने की बात की थी कि दुनिया में हर किसी की समानता हो ये एक महान सपना है लेकिन ज्यादा तर लोगों को ये याद करना चाहिए कि कैसा था जब वो बच्चे थे जब आँखों में सपने जिन्दा थे इस से पहले कि उन्हें मार दिया दुनिया की सचाई ने नौकरी ने जिम्यदारियों ने इस बोज तले जीने में कि हर महिने बिल्स भरने है लोगों को वापस बच्चपन में जाने की ज़रूरत है अपने सपनों के करी एक बार उन्हें पता चल जाए कि जिन्दगी जीने का और भी अच्छा तरीका है तो उनका भविश्य और सुनहरा हो सकता है तो अगर आप एक नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी के साथ जुड़ने के बारे में सोच रहे हैं तो मेरी तरफ से कुछ सला है आपके लिए पहला नेटवर्क मार्केटिंग परफेक्ट नहीं है ये भावनात्मक है, चैलेंजिंग है किसी भी दूसरे बिजनेस की तरह इसमें अच्छे दिन और बुरे दिन हो सकते हैं लेकिन अगर आपके अंदर जजबा है खुद का काम करने का तो ये बाकी सबसे अच्छा है दूसरा, अगर आप इसे करना चाहते हैं तो पूरा दिल लगा कर कीजिए इसमें चैंपियन बनिए बजाए इसके कि आप इसे बस टाइम पास के तरीके से करें तीसरा, हर नए काम की तरह इसे भी आपको सीखना होगा मगर मेरा वादा है नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर की बातें इन्हें सीखना ज्यादा मुश्किल नहीं है चौथा इसे पूरा होने में थोड़ा वक्त लगेगा ऐसा मत सोचिए कि आज शुरू किया और कल मैक्स आउट और रेटायर्मेंट और पांचवा इसे जरूर करना चाहिए ताकि आप अपनी जिन्दगी खुद बना सके ताकि आप अपनी आर्तिक स्थिती खुद सुधार सके ताकि आप अप्लाइन्स जैसे मस्ट लोगों के साथ काम कर सके ताकि आप जबरदस चीजें देख सके experience कर सकें ताकि आप अच्छी चीजों के लिए योगदान दे सकें लोगों की जिंदगी छू सकें उन्हें उम्मीद दे सकें जो दोस्त इस सफर में आप बनाएंगे मेरा वादा है वो सारी जिंदगी आपके साथ रहेंगे याद रखे ज्यादातर लोग आप ही की तरह खोज में लगे है मगर नेटवर्क मारकेटिंग में एक बहुत बड़ी चुनौती भी है अगर आप ये जानना समझना चाहते हैं अगर भावनात्मक तरीके से देखें तो ये सुनने में बड़ा मस्त लगता है मगर ऐसा नहीं है एक चुनौती है ज्यादातर लोग इसे अब भी समझते नहीं है तो अंजान लोगों की वज़य से आपके सम्मान को थोड़ी ठेंस पहुँच सकती है जिनने इसके बारे में पता नहीं अगर आप इसे संभाल सकते हैं तो आप सफल हो जाएंगे अगर नहीं तो कोई भी बिजनस शायद आपके लिए मुश्किल होगा अगर आप इस चुनौती का सामना कर सकें तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा जो भी नेटवर्क मार्केटिंग में नहीं है उन्हें ये सोचना चाहिए आप एक जॉब में है आपके उपर कर्जा है EMI है घर का गाड़ी का ये एक जेल से कम नहीं है आप उतना ही हाड़ वर्क करते हैं कि आपकी नौकरी न चले जाए और वो बस इतने पैसे देते हैं कि आप छोड़ के न जाए मैं भी अपनी जिन्दगी में ये कर चुका हूँ नेटवर्क मार्केटिंग में अगर आप फेल होते हैं तो ये सिर्फ एक होमवर्क लेशन की तरह है इसमें किसी का कोई दोश नहीं है आपके बहाने नहीं चलेंगे अगर आप असफल हैं कोई नहीं सुनना चाहता जब इतना सब अवेलिबल है आपको अच्छा नेटवर्कर बनना है तो अपने उपर के लोगों से सीखे जो एक लेवल पे हैं वो एक दूसरे के साथ काम करते हैं और नीचे वालों को सिखाते हैं कोई भी पूरा एक्सपर्ट नहीं है जिन लोगों को दूसरों से पूछने में डर नहीं लगता प्लान दिखाने के लिए और फॉल उप भी बिंदास करते हैं बिना डरे कि सामने वाला मना न कर दे फ्यूचर रूंका ही है कुछ नहीं होगा जब तक आप कुछ नहीं करेंगे तो आपको काम करना होगा अपनी जगां से हिलना होगा वरना जिन्दगी नहीं बदलेगी शुरुवात में आप बहुत सारा काम करेंगे जिसके पैसे नहीं बनेंगे मगर जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको उस काम के भी पैसे मिलेंगे जो आपने नहीं किया और आपका काम है बागियों को भी entrepreneur बनना सिखाना समाज कभाला कीजिए या तो आप इसे पूरे दिल से कीजिए या मत कीजिए ये कभी अंदर कभी बाहर वाला काम ऐसा मत कीजिए अच्छे सपने भी होते हैं और बुरे भी लेकिन सबसे बुरा सपना है अंदर की आवास को ना सुन पाना इस प्रोफेशन में आप बहुत जबरदस्त बढ़त देखने वाले हैं सही समय है ये नेट्वर्क मारकेटिंग से जड़ने का और अगले दस सालों में ये एक्स्पोनेंशली ग्रो करेगा आने वाले समय में लोग ये नहीं पूछेंगे कि आप नेट्वर्क मारकेटिंग के बारे में जानते हैं क्या वो पूछेंगे कौन सी networking company के साथ आप अपना market बिल्ड कर रहा है हम यहाँ लोगों के साथ रिष्टे जोड़ना चाहते हैं दुनिया को बहतर जगा बनाना चाहते हैं और असली सफलता होती है एक entrepreneur की जब किसी को कुछ सिखाया जाए और उसे उपर उठते हुए देखें इस दनगे साथा करना मुश्किल हो सकता है बिल्कुल मगर बदले में क्या मिलता है अपने हाथों से बनाईज जिंदगी अपने तरीके के जिंदगी अपने सपनों के जिंदगी ये गुबारा आपके सपनों का प्रतीक है entrepreneurship का प्रतीक है मेरी आप सब के लिए मनोकामना है कि आप इसे हासल करें अपने सपनों को पूरा करें चुनाव आपको करना है